आप सभी को जय मसीह की Hindi Bible Study इस चैनल में आपका स्वागत है। आइए मिलकर हम लोग बाइबल में से एक बहन के बारे में हम सीखेंगे। इस बहन के जीवन से हम सीख सकते हैं कि कैसे जब एक जन विश्वास में आता है, कैसे उनकी आत्मिक बढ़ोतरी होता है और परमेश्वर कैसे उस इंसान को प्रभु के राज्य की बढ़ोतरी के लिए इस्तेमाल करता है। आइए इस विषय के बारे में सीखने के लिए हमारे ध्यान को हम प्रेरितों के किताब उसका सोलहवीं अध्याय और 12 से लेकर 15वीं आयत तक हम लोग ध्यान देंगे। Acts chapter 16 verse 12 to 15 इन चार आयतों की तरफ हमारे ध्यान को हम लेकर जाएँगे। आपके लिए मैं पढ़ना चाहती हूँ। वहाँ से हम फिलिप्पी पहुँचे, जो मकदूनिया प्रांत का मुख्य नगर और रोमियों की बस्ती है, और हम उस नगर में कुछ दिन तक रहे। सबत के दिन हम नगर के फाटक के बाहर नदी के किनारे यह समझकर गए कि वहाँ प्रार्थना करने का स्थान होगा, और बैठकर उन स्त्रियों से जो इकट्ठी हुई थी बातें करने लगे। Lydia नामक तुआतीरा नगर की बैंजनी कपड़े बेचने वाली एक भक्त स्त्री सुन रही थी। प्रभु ने उसका मन खोला कि वो पौलुस की बातों पर चित्त लगाए। जब उसने अपने घराने समेत बपतिस्मा लिया तो उसने हमसे विनती की, यदि तुम मुझे प्रभु की विश्वासनी समझते हैं तो चलकर मेरे घर में रहो, और वो हमें मनाकर ले गई। यहाँ पर जिस बहन के बारे में हम सीखने जा रहे हैं उनका नाम है Lydia. अब Lydia के जीवन के बारे में इन चार आयतों में से हम क्या सीख सकते हैं? सबसे पहले हम ये जानते हैं कि Lydia एक बिजनेस वुमेन थी। वो बैंजनी कपड़ों को बेचने वाली एक स्त्री थी, तो उसके पास एक नौकरी था, एक प्रोफेशन था। दूसरी बात, Lydia के जीवन के बारे में जानने से पहले हम लोग पौलुस के बारे में कुछ बातों को हम यहाँ पर देखेंगे। पौलुस ने एक दर्शन देखा था जहाँ पर उसने देखा था कि मकदूनिया जगह से कोई उसको बुला रहे हैं, और इसलिए पौलुस और उनके साथियां फिलिप्पी नगर में या फिलिप्पी जो स्थान है वो स्थान में चले गए। अब जब पौलुस और उनके साथियां वहां पर थे तो एक सबत के दिन वो लोग इस प्रकार सोचे कि चलो हम लोग नदी के किनारे जाते हैं, हो सकता वहां पर कोई स्थान होगा तो हम मिलकर बैठकर प्रार्थना करते हैं। और जब पौलुस और उनके साथियां वहां पर गए तो उन्होंने देखा कि वहां पर कुछ बहनें बैठे हुए थे, और इसलिए पौलुस उनके पास जाकर बात करता है, और उन बहनों के बीच में Lydia नामक बहन भी थी। और पौलुस उनके साथ जब बात कर रहे थे तब Lydia ध्यान से सुन रही थी। पौलुस प्रभु का वचन उनको समझा रहे थे। और Lydia के बारे में यहाँ पर लिखा है, उसके फोर्टीनथवीं आयत में Lydia नामक तुआतीरा नगर की बैंजनी कपड़े बेचने वाली एक भक्त स्त्री सुन रही थी। प्रभु ने उसका मन खोला कि वो पौलुस की बातों पर चित्त लगाए। सबसे पहले हमने देखा Lydia एक बिजनेस वुमन थी। दूसरी बात उनके बारे में लिखा है कि वो एक भक्त स्त्री थी, मतलब वो सही तरीके से वो जीती थी, उनके अंदर प्रभु को जानने का एक इच्छा था। और फिर हम पढ़ते हैं जब पौलुस प्रभु की बातें उनको सिखा रहे थे या बोल रहे थे, उस समय पर Lydia के बारे में स्पेसिफिकली वहां पर लिखा है कि परमेश्वर ने Lydia का मन को खोला। और जब Lydia का मन खुल गया उन वचनों के प्रति, तब Lydia प्रभु के वचनों पर विश्वास किया। देखिए मेरे प्रियो, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि Lydia भक्त स्त्री थी और परमेश्वर ने उनका मन को खोला। वो उद्धार नहीं पाई थी, लेकिन वो एक भक्त स्त्री थी, मतलब वो चाहती थी कि सारी बातों को सही रीति से करे, ईमानदारी के साथ, और उसमें जो है कोई भी गलत काम ना हो, इस प्रकार वो सोचती थी। और जब प्रभु का वचन उन तक पहुंचा, परमेश्वर उनके लिए कार्य करता है। मेरे प्रियो, जब भी प्रभु का वचन को हम किसी को सुनाते हैं या फिर हम प्रचार करते हैं, हमारी ये प्रार्थना होना चाहिए कि प्रभु सुनने वालों का मन को आप खोल दीजिए। जब परमेश्वर लोगों के मन को तैयार करता है, तब जो वचन बोला जाता है वो प्रभावशाली बन जाता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि Lydia का मन खुल गया और Lydia ने प्रभु का वचन को ग्रहण किया। अब Lydia के जीवन की एक बहुत अच्छी बात को हम देख सकते हैं। Lydia तो प्रभु के बातों पर विश्वास किया, उसका सबसे पहला स्टेप उसने मन से ग्रहण किया। उसके बाद Lydia क्या करती है, हम देख सकते हैं उसकी पंद्रहवीं आयत में। यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, जब उसने अपने घराने समेत बपतिस्मा लिया। कितनी अच्छी बात है यहाँ पर Lydia प्रभु का वचन को सुनती है, लेकिन उसके बाद का आयत इस प्रकार कहता है कि वो अपने घराने समेत बपतिस्मा लिया। उसका घराना तो वहां पर था नहीं उस समय पर। इसका मतलब ये है कि Lydia प्रभु का वचन सुनती है, वचन पर विश्वास करती है, वचन उनके अंदर कार्य करता है, वो अपने घर जाती है और वो चुपचाप नहीं रहती है। उसका सबसे पहला कदम वो विश्वास करती है और उसके बाद वो विश्वास को दूसरों के साथ बांटती है। और सबसे पहले दूसरे कौन है? Lydia अपने परिवारजनों के पास जाकर कहती है कि मैंने प्रभु पर विश्वास किया है, मैंने वचन को ग्रहण किया है। और वहां पर हम देख सकते हैं उनके पूरे परिवार वाले भी वचन के प्रति अपने मन को खोला।
मेरे प्रियो, जब एक जन उद्धार पाता है, जब एक जन समझ जाता है कि मेरे पापों से मुझे मुक्ति मिल गया है या परमेश्वर ने मुझे माफ कर दिया है, अनंत जीवन मुझे दिया है, वो शांत नहीं रहता। वो ये चाहता है कि मेरा परिवार जन भी इस उद्धार के मार्ग में आए। और वही Lydia ने भी किया। Lydia के जीवन से हम ये सीख सकते हैं, उद्धार पाकर हमें तृप्त नहीं होना है, संतुष्ट नहीं होना है। उसका नेक्स्ट स्टेप ये है, हमारे अपनों के साथ हमें जाकर शेयर करना है। प्रभु ने मेरे लिए जो किया वो मैं अपने परिवारजनों को भी बता दूं। अगर परमेश्वर ने मुझे बचाया तो मेरे अंदर ये भूख होना चाहिए कि प्रभु आप मेरे प्रियजनों को भी बचा लीजिए। फिर हम देखते हैं उन्होंने क्या किया, प्रभु के वचन को अपने परिवारजनों को बताया। उसके बाद हम देख सकते हैं उनके पूरा परिवार बपतिस्मा लिया। मेरे प्रियो, Lydia एक बहुत अच्छी स्त्री थी और इसलिए उसके बातों को सब लोग सुनते थे और यकीन भी किया। मैं एक और घटना बाइबल में से इसके साथ-साथ जोड़ना चाहती हूँ, वो है लूत के बारे में। लूत के पास स्वर्गदूत आकर कहते हैं कि तुम्हें इस जगह को छोड़कर जाना है क्योंकि सोदोम और गोमोरा पर परमेश्वर नाश करने जा रहा है। और लूत अपने दामादों से कहता है कि हमें इस जगह छोड़कर भागना है, लेकिन उनके दामाद लोग लूत प-, लूत के बातों को उतना सीरियसली नहीं लेते हैं। इनफैक्ट लूत की हँसी मजाक उड़ाते हैं वहां पर, लूत की निंदा करते हैं वहां पर। कितना एक कॉन्ट्रास्ट है दोनों परिवार में। यहाँ पर लूत चाहता है कि वो अपने परिवारजनों को बचे, लेकिन वो परिवारजन बचने के बदले वो लोग अपने ही परिवारजन लूत को निंदा कर रहे हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं Lydia वचन को सुना, चाहती है कि अपना परिवार को बचाए, परिवार को वचन सुनाती है और सारा परिवार विश्वास करता है। क्यों ये दोनों परिवारों में एक फर्क है? यहाँ पर पहले से लेकर लूत जो है उनके पास ऐसा जीवन, ऐसा गवाही नहीं था जिसके कारण उनके दामाद लोग उन्हें आदर दे। लेकिन यहाँ पर Lydia भक्त स्त्री थी। उनके परिवारजन जानते थे कि Lydia जो बोलती हैं उसमें मतलब होगा, ये कुछ गलत काम नहीं करेगी। मेरे प्रियो, हमारे परिवार में हमें एक स्टैंड होना चाहिए, हमारा एक गवाही होना चाहिए। लोग हमारे बारे में बोलना चाहिए, अरे ये तो कभी झूठ नहीं बोलता, ये हमारा परिवार के लिए कभी कुछ गलत नहीं सोचेगा, अरे ये कभी भी जाकर हमारी बात कहीं बाहर नहीं बोलेगा या बाहर का बात मसाला मिलाकर हमारे पास नहीं बोलेगा, इसका एक गवाही है कर कर लोग हमारे बारे में कहना चाहिए। यही Lydia के जीवन से हम देख सकते हैं। Lydia का जीवन में एक अच्छा चरित्र था और इसलिए जैसे ही उन्होंने वचन सुनाया वहां पर वो वचन कार्य किया और वो पूरा परिवार बपतिस्मा लिया।
मेरे प्रियो, हम लोग ये प्रार्थना करें कि प्रभु हमारा चरित्र को आप अच्छा बना दीजिए, आप हमें मदद कीजिए ताकि हमारी बातों में वो पावर हो, हमारी बातें प्रभावशाली बन जाए, ताकि सुनने वाले लोगों के अंदर वो कार्य होना है। अगर मैं कैसे भी जीऊं और फिर जाकर वचन सुनाऊं तो वो वचन वहां पर कार्य नहीं करेगा। इसलिए बहुत जरूरी है कि Lydia जैसा जीवन हमारा होना चाहिए, लूत जैसा जीवन हमारा नहीं होना चाहिए। आगे देख लीजिए वहां पर क्या होता है पंद्रहवीं आयत में, जब उसने अपने घराने समेत बपतिस्मा लिया तो उसने हमसे विनती की, यदि तुम मुझे प्रभु की विश्वासनी समझते हो तो चलकर मेरे घर में रहो। अब Lydia और परिवार बपतिस्मा लेते हैं। अब Lydia देखिए पहला विश्वास करती है, घर वालों को बताती है, सब मिलकर बपतिस्मा लेते, कितने सीढ़ी उन्होंने चढ़ लिया। अब एक और कदम वो आत्मिक बातों में बढ़ रही हैं। वो कह रही हैं पौलुस और उनके साथियों को, अगर आप समझते हैं कि मैं एक अच्छी विश्वासिनी बहन हूं तो आप मेरे घर में आइए। वो विनती करती हैं, वो रिक्वेस्ट करती हैं। मेरे प्रियो, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि Lydia का मन कितना अच्छा था। जब उन्होंने प्रभु को जान लिया तो वो चाहती हैं कि उसका घर प्रभु के राज्य के लिए इस्तेमाल किया जाए। वो चाहती हैं कि प्रभु के इन दास लोग मेरे घर में आए, विश्राम करें, खाना खाए और फिर सेवा करें। उनका मन कितना अच्छा था। अतिथि सत्कार करने का एक मन उनके अंदर है। मेरे प्रियो, हम में से बहुत से लोग उद्धार प्राप्त करते हैं, कभी-कभी परिवार वालों को भी बचा लेते हैं, उसके बाद हम लोग संतुष्ट होकर रहते हैं। नहीं, उसके बाद हमारा घर खुलना चाहिए ताकि हम बहुतों के लिए एक आशीष का कारण बन जाए। बहुत सारे लोग हैं जो हमारे प्रेम को चखना चाहते हैं, बहुत सारे लोग हैं जो हमारी हॉस्पिटैलिटी को वो लोग महसूस करना चाहते हैं। हमारा, हम लोग उनके प्रति एक अतिथि सत्कार दिखाना बहुत ज़रूरी है। एक और आयत आपके सामने मैं पढ़ना चाहती हूँ। हम देख सकते हैं पहला पतरस चौथा अध्याय और नौवीं आयत। यहाँ पर हम इस प्रकार पढ़ते हैं, बिना कुड़कुड़ाए एक दूसरे का अतिथि सत्कार करो। मेरे प्रियो, वचन हमें सिखाता है कि हम लोग अतिथि सत्कार करने वाले लोग बन जाए, एक दूसरे की सेवा करने वाले लोग बन जाए। हमारा घर हमेशा इस बात के लिए रेडी रहना चाहिए। आगे हम देख सकते हैं वो कहती है, अगर तुम समझते हो कि मैं प्रभु की विश्वासिनी हूं, मतलब उसको अपने बारे में भी एक गवाही है। देखिए, दूसरे तो गवाही देते ही हैं, लेकिन वो खुद अपने बारे में भी जानती हैं कि मैं प्रभु की बेटी हूं।
मेरे प्रियो, आज क्या आपका मन आपके बारे में अच्छी बातों को कहेगा? क्योंकि बहुत से वक्त हम खुद ही जानते हैं कि हम किस प्रकार के इंसान हैं। हम दूसरों के सामने अच्छे बनकर रह सकते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर हम जानते हैं हम कौन हैं। अगर हम दिखावा कर रहे हैं, किसी के सामने हम लोग हंसकर प्रेम दिखा रहे हैं, लेकिन अंदर ही अंदर अगर द्वेष है, हम स्वयं जानते हैं हम अच्छे लोग नहीं हैं। लेकिन यहाँ पर Lydia जानती है कि वो एक अच्छी विश्वासिनी है। होने पाए हमारा मन हमारे लिए गवाही देने वाले बन जाए कि हाँ, मैं प्रभु की बेटी हूँ, मैं प्रभु का बेटा हूँ, प्रभु मेरे साथ है, मैं प्रभु की राज्य के लिए बहुमूल्य हूँ। इस प्रकार का गवाही हम लोग खुद स्वयं अपने बारे में भी कहना चाहिए। अब उसी अध्याय का लास्ट आयत की तरफ मैं अपना आपका ध्यान को लेकर जाना चाहती हूँ। प्रेरितों सोलहवीं अध्याय और चालीसवीं आयत। वो चालीसवीं आयत से पहले हम लोग देख सकते हैं कि पौलुस और सीलास उस जगह में प्रचार करने के कारण उनको पकड़ा गया, बहुत मारा गया, जेल में डाल दिया गया। और हम जानते हैं वो पूरी घटना को जहाँ पर वो लोग जेल में भी बैठकर आराधना कर रहे थे। एक बड़ा भूकंप आया और उनकी जंजीरें टूट गए, वो लोग उस बंदीगृह से बाहर निकल गए। और उसके बाद वो पूरी घटना के बाद वो लोग कहाँ जाते हैं? सोलहवीं अध्याय की चालीसवीं आयत में इस प्रकार लिखा है, वे बंदीगृह से निकलकर Lydia के यहाँ गए और भाइयों से भेंट करके उन्हें शांति दी और चले गए। देखिए, Lydia का परिवार प्रभु के लोगों के लिए कितना ओपन था। अब पौलुस और सीलास बंदीगृह से निकले और उनके लिए घर कर कर कहने के लिए एक स्थान है और वो है Lydia का परिवार। वो लोग सीधा वहां पर जाते हैं, वहां पर जितने भाई लोग हैं उनसे मिलते हैं, उनको शांति देते हैं और फिर पौलुस और सीलास आगे निकल जाते हैं। मेरे प्रियो, Lydia का परिवार लोगों को आश्वासन देने के लिए भी बहुत आगे था। Lydia के परिवार दूसरों की भलाई चाहते थे और इसलिए दूसरे भाई लोग भी उस परिवार में था। इसलिए तो लिखा है ना, पौलुस आकर वहां के भाइयों को शांति दिया। मेरे प्रियो, हमारा परिवार भी दूसरों के लिए एक आशीष का कारण बनना है। हम लोग जब बाइबल पढ़ते हैं, नए नियम में फिलिप्पियों की पत्री कर कर एक पत्री है और उस पत्री पौलुस ने फिलिप्पी देश के कलीसिया के लोगों के लिए लिखा। लेकिन वो फिलिप्पियों का जो कलीसिया है उसकी शुरुआत कहाँ से हुआ? उसकी शुरुआत Lydia और उनके परिवार के द्वारा हुआ। मेरे प्रियो, ये बहन जब प्रभु में विश्वास करती है, उनकी आत्मिक बढ़ोतरी का कदम देख लीजिए कैसे वो बढ़ता जाता है। सबसे पहले वो उद्धार पाती है, दूसरी बात हम देखते हैं वो घर आकर शेयर करती हैं, फिर उनका सारा परिवार उद्धार प्राप्त करते हैं। फिर हम देख सकते हैं उनका परिवार खुल गया और प्रभु के दास लोग वहां पर आए, विश्राम करने लगे, दूसरों के लिए शांति देने वाला परिवार बन गया। और फिर हम आगे देख सकते हैं उनका परिवार के द्वारा वहां पर एक कलीसिया स्थापित हो गया। ये Lydia के द्वारा उस देश में या यूरोप के प्रांत में परमेश्वर का वचन फैलने लग गया। प्रभु ने किसको यूज किया? प्रभु को नहीं जानती थी पहले, लेकिन परमेश्वर पर विश्वास करने के कारण परमेश्वर उनके जीवन को इस्तेमाल कर कर बहुतों के लिए एक आशीष का कारण बना दिया। मेरे प्रिय भाई बहनों, हमने उद्धार पाया, हम प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं। हो सकता है हमने बपतिस्मा भी लिया, हम विश्वास में आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन हमारा अगला कदम क्या है? दुआ कीजिए कि प्रभु आप मुझे, मेरे परिवार को, मेरे घर को आपकी राज्य की बढ़ोतरी के लिए आप इस्तेमाल कीजिए। अगर आप सच्चे मन से प्रार्थना करोगे तो परमेश्वर आपको यूज करेगा, आप हजारों के लिए एक आशीष का कारण बन जाओगे। प्रभु इन वचनों के साथ आप सबको बहुत आशीष दे। जय मसीह की।